दोस्तों, ये Coordinate Geometry Exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर फोर है कि जांच कीजिए कि क्या बिंदु फाइव माइनस टू और सिक्स माइनस फोर और सेवन माइनस टू एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष है, यानी कि it is a vertices of a isosceles triangles. तो दोस्तों जानते हैं कि समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष होने के लिए उनके दो भुजाओं को आपस में बराबर होंगे, यानी कि कोई अगर त्रिभुज समद्विबाहु त्रिभुज है तो इनके दो भुजा, कम से कम दो भुजा आपस में बराबर होंगी तो हम उसे समद्विबाहु त्रिभुज या isoscelestriangle कहते हैं। यानी कि मान लीजिए कि ए बी सी ये एक ट्रायंगल है और अगर ये समद्विबाहु त्रिभुज होंगे तो इसके लिए कंडीशन है या तो A B equals to B C को होना चाहिए, या B C equals to C A का होना चाहिए, या C A equals to A B का होना चाहिए। अगर तीनों में से कोई एक कंडीशन अप्लाई होता है तो हम कहेंगे कि ये ट्रायंगल isoscelestriangle यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज है। तो चलिए हम लोग मान लेते हैं कि दिए हुए जो पॉइंट है उसमें ए का कोऑर्डिनेट फाइव माइनस टू है, बी का कोऑर्डिनेट सिक्स माइनस सिक्स फोर है और सी का कोऑर्डिनेट सेवन माइनस टू है। ठीक है दोस्तों, तो अब हमें ये तीनों कोऑर्डिनेट तीनों कोऑर्डिनेट पता चल गया, तो हम distance formula का प्रयोग करके इस ट्रायंगल्स के तीनों साइड की लंबाई को ज्ञात करते हैं। तो चलिए ज्ञात करते हैं। ए बी इक्वल्स टू हो जाएगा अंडर रूट फाइव माइनस सिक्स का whole square plus minus two minus four का होल स्क्वायर। अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा अंडर रूट थर्टी सेवन यूनिट। उसी तरह से बी सी इक्वल्स टू हो जाएगा under root seven minus six minus seven का whole square plus four minus of minus two का होल स्क्वायर। और सिमिलरली इसको भी आप सॉल्व करेंगे तो ये भी आ जाएगा अंडर रूट थर्टी सेवन के। उसी तरह से सी ए का वैल्यू हो, हो जाएगा seven minus under root seven minus five का whole square plus minus two minus of minus two का होल स्क्वायर। और इसको आप जब कैलकुलेट करेंगे तो इसका जो वैल्यू आ जाएगा वो टू यूनिट आ जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस ट्रायंगल्स में साइड्स ए बी और साइड्स बी सी आपस में बराबर हैं, तो हम कह सकते हैं ये ट्रायंगल्स एक समद्विबाहु त्रिभुज है, यानी कि ये ट्रायंगल्स एक isoscelestriangle है क्योंकि इनकी दो भुजाएं ए बी और बी सी आपस में बराबर हैं।